आज के इस वीडियो में अपन जिस क्वेश्चन के बारे में डिस्कस करने वाले हैं वो अपने का jee mains की 29 जून 2022 के शिफ्ट सेकंड का क्वेश्चन है, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं। यहाँ पर देखिए अपने क्या कर रहा है कि let f and g be twice differentiable even function. अपने इस बात का ख्याल रखना है, ये इवन फंक्शन है और ट्वाइस differentiable भी दे रखा है। आगे अपने क्या कर रहा है कि ऑन माइनस टू से लेकर के टू तक, माइनस टू और टू से लेकर ये जो फंक्शन है वो अपने पास इवन फंक्शन है और अपने पास ट्वाइस differentiable फंक्शन भी है, बराबर। इसमें किसी को दिक्कत परेशानी नहीं होनी चाहिए। अब आगे अपने पास क्या कह रहा है कि such that f of one by four equal to zero, f of one by two equal to zero, f of one equal to one के बराबर दे रखा है and g of three by four equal to zero, g of one equal to two के बराबर दे रखा है। Then the minimum number of solution f of x g dash x plus g double dash x plus f dash x into g double dash x equal to zero, minus two से लेकर के टू तक इज इक्वल टू। अपने क्या कह रहा है इसका मिनिमम नंबर ऑफ सॉल्यूशन बताने हैं कि ये अपने पास किसके बराबर होगा इस इक्वेशन के बराबर। तो चलिए सबसे पहले अपने पास क्या करा है कि एफ ऑफ एक्स ये अपने पास क्या है, एक इवन फंक्शन है, इवन फंक्शन है, हाँ या ना। जब ये एक इवन फंक्शन है यानी एफ ऑफ एक्स पे जो वैल्यू होगा वो वैल्यू अपने पास एफ ऑफ माइनस एक्स पे होगा, हाँ या ना। जो वैल्यू एफ ऑफ एक्स पे होगा वही वैल्यू अपने पास एफ ऑफ माइनस एक्स पे होगा, यानी अपने पास f of one by four पे जीरो दे रखा है, f of one by four पे ये जो फंक्शन है जीरो दे रखा है, यानी f of minus one by four पे भी जीरो होगा क्योंकि ये इवन फंक्शन है। क्या अपने पास ये इवन फंक्शन है, तो f of one by four पे अपने पास जो फंक्शन होगा वही अपने पास f of minus one by four पे होगा। सिमिलरली अपने के पास f of one by two पे जो फंक्शन वैल्यू होगा वही अपने पास f of minus one by two पे होगा, इक्वल टू आ गया अपने पास जीरो के बराबर। सिमिलरली यहाँ से आप कह सकते हैं कि एफ ऑफ वन पे ये जो वैल्यू वन के बराबर दे रखा है तो एफ ऑफ माइनस वन पे भी ये जो वैल्यू होगा वो अपने पास वन के बराबर। लेकिन अपने के पास क्या कर रहा है, जीरोस की बात चल रही है, सॉल्यूशन मतलब इसके जीरोस कितने होंगे। तो यानी अगर आप गौर से देखते हो तो ये अपने पास f of one by four minus one by four इस पे भी जीरो दे रहा है, एफ ऑफ वन बाई टू पे और f of minus one by two पे जीरो दे रहा है। यानी एफ ऑफ एक्स के जो अगर अपने पास नंबर ऑफ जीरोस की बात करें, सॉल्यूशन की बात करें तो ये चार के बराबर हो जाएंगे, हाँ या ना। यानी एफ ऑफ एक्स के जो सॉल्यूशन होंगे वो अपने पास चार के बराबर, कहां से लेकर कहां तक, तो माइनस टू से लेकर के टू के बीच में ये जो सॉल्यूशन होंगे वो अपने पास चार के बराबर। जब एफ ऑफ एक्स के सॉल्यूशन चार हो गए तो आपको ये कहने में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए कि एफ डैश एक्स के जो सॉल्यूशन होंगे ना वो अपने पास इससे एक कम होंगे, यानी तीन सॉल्यूशन होंगे। कहां से लेकर के कहां तक, तो माइनस टू से लेकर के टू के बीच में जो एफ डैश एक्स के जो सॉल्यूशन होंगे ना वो अपने पास किसके बराबर हो जाएंगे, तीन के बराबर होंगे। ठीक है, ये नंबर ऑफ सॉल्यूशन के बारे में हम बात चल रहा है। अब अपने पास अगला स्टेप क्या है कि जी ऑफ एक्स भी अपने पास एक इवन फंक्शन है। जब जी ऑफ एक्स एक इवन फंक्शन है तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं कि जी ऑफ एक्स ये अपने पास क्या है, एक इवन फंक्शन है, इवन फंक्शन, हाँ या ना। जब ये इवन फंक्शन है तो यानी जी ऑफ एक्स भी अपने के पास किसके बराबर होंगे, जी ऑफ माइनस एक्स के बराबर, यानी अपने पास जो एक्स पे वैल्यू होगा वही अपने पास माइनस एक्स पे। तो देखिए g of three by four zero दे रखा है, तो यहां से आप कह सकते हैं कि g of G of three by four equal to अपने किस पर आ जाएंगे, तो g of minus three by four, और ये अपने पास माइनस टू टू के बीच में, तो ये जीरो के बराबर हो जाएंगे, बराबर g of three by four या किधर के अपने पास g of three by four zero के बराबर देगा तो माइनस थ्री बाई फोर भी जीरो के बराबर। और यहाँ से अपने पास ये भी कह सकते हैं कि जी ऑफ कौन सा, तो वन, जी ऑफ वन ही है ना, g of one equal to अपने पास किसके बराबर, g of one equal to g of minus one, ये दोनों बराबर होंगे और वो किसके बराबर हो जाएंगे, टू के बराबर। तो अब अगर यहाँ से गौर से देखते हैं तो जी ऑफ थ्री बाई फोर और g of minus three by four अपने ये जीरो के बराबर है, लेकिन ये जीरो के बराबर नहीं है, तो ये जी ऑफ वन, वन अपने इसके सोल्यूशन है, बल्कि थ्री बाई फोर और माइनस थ्री बाई फोर ही सोल्यूशन है। यानी जी ऑफ एक्स के जो है अपने के पास कितने सोल्यूशन हो जाएंगे, तो अपने के टू सोल्यूशन हो जाएंगे। कहाँ से कहाँ तक, तो माइनस टू से लेकर के टू के बीच में, ठीक है। तो जी ऑफ एक्स के जब टू सोल्यूशन है तो जी डैश एक्स के अपने के सोल्यूशन बता सकते हैं, तो जी डैश एक्स के जो सॉल्यूशन हो जाएंगे वो अपने पास एक ही सॉल्यूशन होंगे माइनस टू से लेकर के टू के बीच में, हाँ या ना, किसी को इसमें एतराज हमारे हिसाब से नहीं होनी चाहिए। तो जी डैश एक्स के अपने पास कितने सॉल्यूशन हो जाएंगे, अपने के पास एक सॉल्यूशन हो जाएंगे। अब अपने पास क्वेश्चन में क्या है कि इसके सॉल्यूशन बताने हैं, f of x into g double dash x, f of x into g double dash x के बराबर plus times f dash x और इंटू अपने पास क्या है g dash x equal to अपने पास जीरो के बराबर दे रखा है। ये अपने पास किसके बराबर दे रखा है, जीरो के बराबर दे रखा है। अगर आप इसको गौर से देखें तो ये कुछ लिखा हुआ है, अगर इसको गौर से देखें तो ये अपने पास f of x into g dash x लिखा हुआ है, ठीक है। इसका अपने पास डिफ्रेंसिएशन लिखा हुआ है d upon d x equal to अपने पास जीरो के बराबर, यानी ये चीज और ये चीज दोनों बराबर लिखा हुआ है। आप देख लीजिए गौर से, अगर इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो वही आ जाएगा, u into we लगा के डिफ्रेंशिएट कीजिए। तो यहाँ से अपने पास क्या कीजिए, इसको एच ऑफ एक्स मान लीजिए, तो जी डी ये d upon d of x equal to अपने पास एच ऑफ एक्स, यानी तो बहुत सारे इंटीग्रेट कर ले क्या, चलिए इंटीग्रेट कर लेते हैं, into g dash x equal to अपने पास किस पर आ जाएंगे, जीरो के बराबर, ठीक है। अपन क्या कीजिए, बहुत सारे इंटीग्रेट कर दीजिए विद रिस्पेक्ट टू एक्स, जैसे इधर इंटीग्रेट करेंगे तो यहाँ से अपने पास f of x into g dash x equal to किस आ जाएंगे, जीरो के बराबर, ठीक है। ये आ गया अपने पास किस बराबर, जीरो के बराबर। इंटीग्रेट कीजिएगा तो अपने पास इंटीग्रल कांस्टेंट इधर भी आएगा तो ये अपने पास जीरो के बराबर आ गया। जब ये जीरो के बराबर गया इसका मतलब क्या है कि ये जो फंक्शन है इसके अपने पास एफ ऑफ एक्स के कितने जीरोज आए, एफ ऑफ एक्स के अपने के पास यहाँ पर देख लीजिए, एफ ऑफ एक्स के अपने पास तीन जीरोज आ गए, चार zero sorry, f of x के यहाँ पर चार जीरो, तो इसको एच ऑफ एक्स मान लेते हैं। H of x equal to अपने पास किस बराबर आ जाएगा, जीरो के बराबर। तो एच ऑफ एक्स के अपने पास कितने जीरोज हो जाएंगे, तो इनके अपने के पास तीन जीरोज और इनके अपने के पास एक जीरो, कितने आ गए यहाँ से अपने पास तीन, नहीं एच ऑफ एक्स के अपने पास चार जीरोज है ना, इसके अपने पास चार जीरोज एफ ऑफ एक्स के और जी डैश एक्स के वन जीरोज, चार कैसे, अपने पास जी एफ डैश एक्स नहीं बात चल रही है यहाँ पर, यहाँ पर अपने पास एफ ऑफ एक्स के बारे में बात चल रही है, तो एफ ऑफ एक्स के चार जीरोस और यहाँ से अपने पास जी डैश एक्स के वन जीरोस, तो यानी एच ऑफ एक्स के अपने पास जो टोटल जीरोस हो जाएंगे वो अपने पास पांच जीरोस हो जाएंगे। टोटल जीरोस अपने पास कितने हो जाएंगे, पांच जीरोस, कहाँ से कहाँ तक, तो x belongs to minus two से लेकर के टू तक, माइनस टू से लेकर के टू के बीच में अपने पास कितने जीरोस, पांच जीरोस। लेकिन अपने पास फंक्शन ये जो एच ऑफ एक्स नहीं पूछ रखा बल्कि एच डैश एक्स पूछ रखा है, तो इसको इंटीग्रेट कीजिए तो यहाँ से एच डैश एक्स के कितने जीरोस हो जाएंगे, तो ये चार जीरोस होंगे। कहाँ से कहाँ तक, तो माइनस टू से लेकर के टू के बीच में जो नंबर ऑफ जीरोस हो जाएंगे वो चार जीरोस। आपको ये पता होना चाहिए कि एच ऑफ एक्स के अगर पांच जीरोस है तो एच डैश एक्स के अपने पास चार जीरोस होंगे। अगर एच डबल डैश एक्स के पूछे, ये खैर पूछ नहीं रखा है लेकिन इसके तीन जीरोस हो जाएंगे, ठीक है, ये पूछ नहीं रखा, बस आपको बताने के लिए हम बोले। तो एच डैश एक्स के अपने पास चार जीरोस हो जाएंगे और ये अपने पास क्या है, ये अपने पास एच डैश एक्स ही है, ठीक है। तो यहाँ से अपने के पास कितने बोले, इसके जो नंबर ऑफ सॉल्यूशन हो जाएंगे या जीरोस वो अपने पास चार हो जाएंगे। तो ये फिल इन द ब्लैंक्स में क्या फिल हो जाएंगे, चार के बराबर। तो काफी अच्छे क्वेश्चन थे, इसमें आपको सोचना पड़ता। इवन फंक्शन मतलब क्या होता है कि जो वैल्यू आपने पास इस पे दे रहा है, किसी वैल्यू पे एक्स पे दे रहा है तो माइनस एक्स पे भी सेम वैल्यू देगा, इवन मतलब यही होता है। तो ये थे आपने कहा jee mains के 29 जून 2022 के शिफ्ट सेकंड का क्वेश्चन था और बढ़िया क्वेश्चन था, सोचने वाली क्वेश्चन थे। तो बस नेक्स्ट वीडियो में अगर आपको हमारे पढ़ाने का तरीका सही लग रहा हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ में चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो आपको फ्यूचर में भी मिलती रहे। तो बस नेक्स्ट वीडियो में मैं आपसे मिलता हूँ एक्साइटेड वीडियो में, तब तक के लिए stay happy, stay healthy and good bye.